बहुत ज्यादा गर्मी चल रही है और जून में शायद गर्मी और बढ़ सकती है बिकॉज हमको मिलने वाले हैं काफी इंट्रस्टिंग स्मार्ट फोन्स मार्केट में और आज आपको यही में बताने वाला हूँ कि आखिर कौन से कौन से नए नए फोन्स होंगे जो आपको मिलेंगे in the month of June खाफी एक्सेनल लिस्ट है बहुत मजाने वाला है और आप बताइए कि आपका फिवरेट कौन सा है आप कौन से फोन के अंजार करते हैं नीचे कॉमेंट करते हुए नमश्कार दोस्तों मेरा नाम है गौरव आप देख रहे हैं टेक्निकल घुरू जी चलिए शुरू करते हैं तो को शुरूआत करते हैं सबसे पहले मोट्रोला के साथ मोट्रोला हमने देखा है ओफ लेट की काफी सारे इंटरस्टिंग फोन्स को लांच कर रहा है अलग इंटरस्टिंग फीचर्स के साथ में चाहे वो आईपी रेटिंग हो चाहे वो स्लिम डिजाइन हो मतलब यू नो हाव मोट्रोला इस डूइंग स्टफ और अभी दोस्तों इंदर मन्त आफ जूनम को लगता है कि मोट्रोला लेके आने वाला है तीन नए फोन्स तो लेट सी हाव दिस प्लेज आउट अगर हम आगे बढ़ते हैं तो एज फिफ्टी सिरीज में एज फिफ्टी अल्टरा के बारे में हम बात कर रहे हैं मतलब एकदम अल्टिमेट फ्लाग्शिप मोट्रोला का जो फोन है ये भी आ सकता है जून के ही महिने में काफी इंटरस्टिंग सी स्पेक्सिम को देखने को मिलती है और फोल्डिंग फोन की बात करें विकाज भाई अब रेजर सिरीज जो है वो भी तो हर साल आती है मुट्रोल के तरफ से तो अभी इस बार रेजर फिफ्टी हमको देखने को मिलेगा मतलब एक अच्छा इंटरस सकता है स्ट्रेट फ्रॉम मुट्रोला इंडर मन्त ऑफ जून अगर हम आगे बढ़ते हैं और बात करें वन प्लस की ऐंडोंट तिंग कि ऐसा होगा बट स्टिल काफी स्ट्रॉंग हमको हिंट्स के मिल रहे हैं कि वन प्लस नॉर्ड सिरीज में वन प्लस नॉर्ड फोर जो ह वो हमको जून महीने में देखने को मिल सकता है अब उस तो आगे अगर बढ़ें तो एक और हलचल जो है वो मचाई है वीवो ने और वीवो लेके आ रहा है इंडिया में पहली बार अपना एक फोल्ड बल स्मार्ट फोन और ये एकदम फ्लैक्शिप फोल्ड बल स्मार्ट है वीवो की एक्स फोल्ड सिरीज का जो कि है लेटेस्ट एक्स फोल्ड 3 प्रो और इसमें जो है वो काफी सारे इंटरस्टिंग फीचर्स वीवो ने पैक किये है मतलब खाफी स्लिम है बैटरी काफी बड़ी है आईपी रेटिंग भी है और मतलब all together ये काफी इंटरस्टि जो भी वीवो लेकर आ रहा है इंडियन मार्केट में इसके लाव अगर हम आगे बढ़ते हैं बात करें अगर हम सामसंग की तो सामसंग ने रिसेंटली काफी फोन्स को लांच कर दिया है और अभी जून में शायद लगता है कुछ और फोन्स भी आ सकते हैं जहां पर M-series क M-35 आ सकता है in the month of June अगें एक mid-range phone आपको पता है सामसंग गलेक्सी M-series के अंदर क्या USBs रहती हैं तो उन्हीं सब परामिटर्स को follow करते हुए market में हमको M-series में M-35 देखने को मिल सकता है जोस्तों अगर आपको चाहिए Realme का मज़ा तो Realme GT series आपको पता है अभी GT 6T आ ग हमको June के महीने में देखने को मिल सकता है I would say around एक अच्छी value लेके आ सकता है शायद with all the specifications packed मैं अगर सो compare करता हूं तो मैं compare करूंगा for example IQ 12 अगरे के साथ में कि भाई उस टक्कर का एफोन होने वाला है अभी देखते है exactly details क्या रहती है और Realme जो है वो इस phone को I mean कैसा पूरा package पराके launch करता है तो बात करते है अगले phone की तो यह है Xiaomi की दरफ से Xiaomi CV आपको पता है जो CV लाइनप है Xiaomi का वो अभी तक हमको India में दिखा नहीं है तो इस फर्स टाइम कि Xiaomi अपने इस phone को India में लेके आ सकता है फ़ड़ा affordable होगा because Xiaomi को समझ में आता है कि बादे को महें के बिखते नहीं है तो अभी attempt जो है वो अंडर 50, अंडर 40 उस range में चल रहा है और Xiaomi का जो CV 4 Pro यह हमको लगता है कि अभी जून के महिने में हमको India में देखने को मिल सकता है तो सब्सक्राइब बात करते हैं लास्ट फोन की तो यह है HMD का Aero मूड़ा हो जाता है HMD के बारे में सुनके ना विकाज काम कमपनी को बहुत अच्छा करना चाहिए नोकिया का नाम था उनके पास और स्टिल ज्यादा कुछ करनी पाए और तो इन फैक नोकिया का नाम भी नहीं है अब तो केवल HMD का नाम ही यूज करते हैं यह एक आवर जो है काफी exciting से बन गई है और बस जून की बाद अगर हम जुलाई की जो है एक आपको हिंट दे दूं तो भाई जुलाई में Samsung का फोल्ड, Samsung का फ्लिप अगर है बहुत कुछ interesting phones होंगे और फिर आग आपको पताईगे August और September के अगर हम बात कलें तो फिर नहे वाले iPhones भी मैं आपस मुलता है अगले वीडियो में जैहिंद वंदे मात्रम